सेपरेशन के बाद बच्चे जो हैं वो बड़ा उनका बड़ा केस चलता है। हमने अदालतों में बच्चों को रुलते हुए देखा है कि माँ भी दूसरी शादी कर लेती है, बाप भी दूसरी शादी कर लेता है।
जी जी।
बच्चे किसकी ज़िम्मेदारी हैं?
बच्चे जो हैं वो दोनों के बच्चे होते हैं और कस्टडी किसको दी जाए वो अहम क्वेश्चन है जो डिटरमिन करती है कोर्ट के वेलफेयर ऑफ द माइनर किधर है। बेहतर परवरिश बच्चे की किधर हो सकती है। कोर्ट ने सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो बच्चे को देखना है क्योंकि बच, जो कोर्ट है वो guardian कोर्ट होती है। तो एक्चुअल guardian फिर जब सेपरेशन हो जाती है पेरेंट्स में तो एक्चुअल guardian जो बच्चे की वो guardian कोर्ट होती है। उसने डिटरमिन करना है कि बेहतर परवरिश किधर होती है। बाज़ को जो दूसरी शादी कर लेती है जो ख़ातून जो है तो वो जो बेटी अगर उसकी है तो वो नामहरम उसके लिए होता है दूसरा शौहर उसका जो वालदा का सौतेला बाप जो है। तो इस ग्राउंड के ऊपर बाज़ केसेस में जो है वो बाप के सपुर्द भी बच्ची की कस्टडी कर दी जाती है। लेकिन जो है वो ज़रूरी नहीं है। एक रिपोर्टेड केस है उसमें माँ के सपुर्द ही की गई कस्टडी। उसमें जो क्योंकि उसने शादी की अपने फ़र्स्ट कज़न से की तो जैसा हमने नोट किया कि वेलफेयर ऑफ द माइनर माँ के साथ है क्योंकि उसने जो शादी की है वो फ़र्स्ट कज़न से की है वो जो है वो आ, मतलब क्लोज़ है उसका क्लोज़ रिलेटिव है। ये ग्राउंड मेंशन की। दूसरा वो टीचर थी पढ़ाती थी उसकी अच्छी इनकम थी वो सपोर्ट कर सकती थी तो घर का माहौल भी बेहतर था। इस वजह से कई फैक्टर्स होते हैं जिसको नोट करके कस्टडी उसको दी गई।
अच्छा सर ये बताएँ कि क्या बच्चे अपना फ़ैसला खुद कर सकते हैं कि हमने माँ के पास रहना है, बाप के पास रहना है? अदालत उनको ये इजाज़त देती है?
जी बच्चे जो अगर थोड़ा समझ बूझ रखने वाला है बच्चा मतलब जो उसकी जो एज अगर आठ दस साल है पंद्रह साल है चौदह साल है।
लेकिन हमने सुना है अंडर एटीन अपना फ़ैसला खुद नहीं कर सकते।
जी लेकिन ये उनकी जो विलिंगनेस कोर्ट ज़रूर पूछती है। अगर बच्चा आठ दस साल का है पंद्रह साल का है तो कोर्ट उसे बुला के पूछती है अपने मामा के साथ जाना है कि बाबा के साथ जाना है और वो उससे बातचीत से आइडिया करते हैं कि इसको जो पहले इसकी लुक आफ्टर कर रहा है अगर माँ के पास है तो वो बातचीत में कैसा है कॉन्फिडेंस उसे है कि नहीं है और वो स्कूल गोइंग है कौन से स्कूल में जा रहा है उसकी किस तरह से परवरिश हो रही है इससे भी कोर्ट्स जो है आइडिया कर लेती हैं कि
वो अदालत उस चीज़ से अंदाज़ा ले लेती है बात करके बच्चों से।
हाँ जी उससे बातचीत से हाँ जी और फिर वो कितना उसकी अटैचमेंट है पेरेंट के साथ मतलब वालदा के साथ या वालिद के साथ उसकी बातचीत से आइडिया करके कोर्ट इसके ऊपर भी अपनी ज़हन रखती है कि बच्चा किधर जाना चाह रहा है।
बच्चा अगर माँ के पास जाना चाह रहा है, बाप उसको डरा के अदालत में लाया है कि अगर तूने ये बयान दिया कि मैं जाऊँगा बाप के माँ के पास तो बाप मार देगा उसको, हमने ये भी केस देखे। इसमें अदालत किस तरह आइडेंटिफाई करती है बच्चे से बात करके? क्या कोई साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट बैठे होते हैं जो बच्चे का जिसे कहते हैं दिमाग पढ़ लेते हैं, माहिर नफ्सियात?
नहीं नहीं ऐसा नहीं होता नफ्सियात माहिर नफ्सियात कोर्ट में नहीं होते जो guardian जजेस अमूमन अपॉइंट किए जाते हैं ना उनका एक्सपीरियंस काफ़ी होता है वो रोज़ का उनका काम होता है बच्चों से बातचीत करना पेरेंट्स का जो सच झूठ का आइडिया करना। वो जब कोर्ट में पेश होते हैं तो बच्चे को अलहदा से करके उससे पूछते हैं बातचीत करते हैं उससे उन्हें आइडिया हो जाता है कि इसको डरा धमका के लाया गया है कि क्या रवैया है कौन जो है वो पेरेंट किस हद तक जो है वो आपकी बात ठीक है यहाँ पे अक्सर जो है वो घर से डांट के जो उसको मार के जो समझा के लाए होते हैं और बाज़ को जो जब छोटे ही एज से बच्चे जो हैं वो एक पेरेंट के पास हैं मतलब वालदा के पास हैं या वालिद के पास तो ज़हन से शुरू में बच्चे के डाल रहे होते हैं कि जी वो ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਫ਼ਿਰੌਨ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਏ तो उन्हें मार देना।
हम्म।
तो मतलब वो उसके लिए एक ऐसे होता है जिन है जिन की शक्ल उसके ज़हन में आती है जैसे वो बाप का नाम सुनता है या वालदा का नाम सुनता है। तो इस तरह से डराया धमकाया ज़रूर जाता है लेकिन जजेस जो है वो आइडिया कर लेते हैं और बच्चे जब वहाँ पे इंडिपेंडेंट खड़ा होकर बातचीत करता है तो वो थोड़ी देर में पाँच दस मिनट बाद जो है वो अपने दिल की बात बताना शुरू कर देता है।
बिल्कुल। अच्छा।